Welcome to this beautiful kitchen, the K-Kitchen. आज इस K-Kitchen के अंदर हम बनाने वाले हैं पनीर बटर मसाला. इसके लिए हमें चाहिए एक पैन जिसे हम गरम करेंगे, दिल बिट अफ ओल, और क्योंकि ये एक बटर मसाला है, इसमें जाएगा बटर. एक तेज पत्ता, इसके अंदर हम डालेंगे बारी कटाओवा प्याज. Now, ratio प्याज is to tomato ये आपको याद रखने है, जितना प्याज है उसका double टमाटर. प्याज ब्राउन हो गया है, इस टेज पे हम इसमें डालेंगे चॉप्ट जिंजर और चॉप्ट गालिक. ये रा गालिक, ये रा जिंजर, साथी साथ चॉप्ट ग्रीन चिली, एक लाइक स्टर, कश्मीरी चिली पावडर, और कश्मीरी चिली पावडर डालते ही एक क्विक स्टर, और इसमें जाएगा चॉप्ट टॉमेटोस. इसमें हम डालेंगे नमक और इसे करीबन 20 मिनिट तक हम पकाते रहेंगे या जब तक कि टमाटर बिल्कुल मैशी नहों जाए. पनीर बटर मसाला इस वान दी एजिएस्ट रेसिपीज, लाइक है एक हिस्सा प्यास, दो हिस्से टमाटर, दोनों को पकाना है, उसके बाद उसके अंदर पनीर जाएगा और क्रीम के साथ फिनिशिंग होगी. Now, as we see, इसके अंदर वो स्पेक्स of oil है, जो उस आउठ हो रहे है, इस इस अंदर के टमाटर पक चुका है. At this stage, इसमें हम डालेंगे ताइस्ट पनीर. Lightly mix it. Now, just a little dash of water. फोड़ा सा मेथी लीज़ का पावडर, खूब सारा छॉप्ट कोरियंडर. And finally, cream, a lot of cream. Give it a nice stir. Look at that color change from dark to absolutely white to a very nice, beautiful reddish-orange hue. We'll cook it just for another 30 seconds, ज्यादा नहीं, otherwise cream अपना oil छोड़ देगी. Just a little. Now, इसे हम प्लीट करेंगे, और लच्छे परांटे के साथ, ये डिश बहुत ही बढ़िया जाती है. इसमें जाएगा, एक स्प्रिग उप कोरियांडर. और हमारा पनीर बटर मसाला तयार.